Hello everyone, radha swada channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही अच्छी स्वीट की रेसिपी, जिसे हम सिर्फ पाँच मिनट में बना के तैयार करेंगे और बिल्कुल बाज़ार जैसा ये मिठाई हम घर पे बनाएंगे और बाज़ार से बहुत ही सस्ती और बहुत ही अच्छी ये मिठाई हम सिर्फ पाँच मिनट में बना के तैयार करेंगे और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस मिठाई को बनाने के लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखा है। इसमें हम डालेंगे तीन कप डेसिकेटेड कोकोनट। ये नारियल का चूरा है और ये मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाता है। इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पे थोड़ा सा भूनेंगे, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। एक से दो मिनट हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेते हैं और इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, नारियल हमारा रोस्ट हो चुका है। मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट भून लिया है और इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। एक कप मैंने यहाँ पे दूध लिया है, ये मलाई वाली दूध है और इसी कप से हमने यहाँ पे नारियल का पाउडर लिया था। तो तीन कप हमने नारियल का पाउडर लिया है, तो उसका आधा हम इसमें दूध ऐड करेंगे, यानी डेढ़ कप हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो एक कप मैंने यहाँ पे दूध ऐड कर लिया है और इसे हम मिक्स कर लेते हैं और इसमें आधा कप हम दूध और ऐड करेंगे। तो उससे पहले हम इसमें चीनी ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने आधा कप चीनी लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल सकते हैं और इसे हम मिक्स कर लेते हैं एक बार। और देखिए ये काफ़ी ड्राई सा भी लग रहा है। चीनी जैसे जैसे पानी छोड़ेगा तो ये फिर से गीला हो जाएगा। और अब हम इसमें आधा कप जो दूध था वो भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसी तरह से मीडियम से लो फ्लेम के बीच में रखेंगे गैस का फ्लेम। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ये गीला जैसा हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप मिल्क पाउडर। ये मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाता है और साथ ही इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मिठाई में, बिल्कुल मार्केट के जैसा। तो इसे हम मिक्स करते हुए पकाएंगे। और अगर आप मिल्क पाउडर ना डालना चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी मिठाई अच्छी बनती है। और इसे हम लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट पकाएंगे जब तक ये डो जैसा ना बन जाए। चार से पाँच मिनट पकाने के बाद देखिए हमारी ये मिठाई का जो मिक्सचर था एक डो जैसा बनने लगा है। किस तरह से ये सभी एक साथ बाइंड होने लगा है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे ठंडा होने देंगे। ये हो चुका है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे इलायची का पाउडर इसमें ऐड कर सकते हैं फ्लेवर के लिए, मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। तो अब हम डो को ठंडा होने देते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जो मिठाई का डो है उसे एक थाली में फैला लिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसका आगे का प्रोसेस कर सकें। यहाँ पे मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो चुका है और हाथ को मैंने थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है ताकि ये चिपके नहीं। और थोड़ा-थोड़ा हम इस तरह से पोर्शन लेंगे और इसे हम इस तरह से शेप देंगे हल्का हल्का प्रेस करते हुए। जितना भी आपको बड़ा मिठाई बनाना हो आप उसे बना सकते हैं और इसे आप कोई भी शेप दे सकते हैं, लड्डू जैसा, पेड़ा जैसा, या फिर जिस तरह से मैं यहाँ पे दे रही हूँ इसे हल्का सा लंबा शेप दे दूँगी मैं यहाँ पे। देखिए इस तरह से ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा हार्ड भी हो जाता है, जिससे आप बहुत ईजिली इसे आप कोई भी शेप में बना सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा नारियल का बुरादा मैंने लिया है, इसमें हम इसे कोट कर लेते हैं ताकि ये चिपके नहीं और बिल्कुल अच्छे से ये कोट हो चुका है देखिए, और बहुत ही अच्छा लग रहा है ये देखने में। इसे हम थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। मैं यहाँ पे थोड़े से कटे हुए पिस्ता से इस तरह से गार्निश कर रही हूँ, देखने में बिल्कुल मार्केट के जैसा ये लग रहा है। आप इसे किसी तरह से भी डेकोरेट कर सकते हैं और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। सारी मिठाइयों को हम इसी तरह से बना के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारी मिठाइयों को बना के तैयार कर लिया है और बहुत ही अच्छी ये मिठाई बनी है। आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही कम टाइम में ये मिठाई बन के तैयार हो गया है। और साथ ही इसका लुक देखिए बिल्कुल मार्केट की मिठाई जैसा आया है और साथ ही इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसे आप घर में कभी भी बना सकते हैं, घर में कोई भी फेस्टिवल हो तो आप इसे बना के खा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरे ये मिठाई की रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो आपसे हमली रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। तो फिर मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।